माध्य प्रदेश के चाचोडा तहसिल के बिना गंज में आज खाद्य विभाग की टीम सहीद इस्थानिय प्रशासन की टीम ने सयुक्त कारवाई करते हुए कई दुकानों पर छापामार कारवाई की, दूर डेरिया और मिस्ठान सहीद होटलों के सेंपल लिए खाद्य विभाग की टीम सहीद इस्थानिय प्रशासन की टीम ने सयुक्त छापामार कारवाई में एक दुकान को सील भी किया गया, जिन दुकानों पर गंदगी मिली, उन दुकानदारों को भी हिदायत दी गई, खाद्य विभाग की कारवाई को देखकर कई दुकान वाले अपनी दुकान को बन कर भाग गए, चाचोडा से अमिद चोरसिया की रिपोर्ट दुकान जो बंद हो गई ती हुए उनको मौके पर जाकर के तैसिल दार सापके दौरा सील भी किया गया है, अज एक दुकान को सील गया था जिसमें दुकानदार मौके पर दुकान चोड़ करके भाग गया था और बागी जो नमूना कारवाई की गई है उसमें यह है कि स्रीकहना में स्ठान बंडार है चांचोड़ा तेराहे पर जिससे दही का नमूना लिया गया इस पर भी खराब खादसामगरी पाई गी थी जिसम तो कि दूसित खादसामगरी प्रतित हो रही थी उसको भी वहां से भाबाया लगभग 5 kg यह दूसित खादसामगरी जलेवी रंग वाली उसको ऩटवाए गया उसके अलावा आर्विन स्वीट से पास में उसका निरिक्षन करके वहां से मलाई वर्टी का नमूना जांचित आज करीब आठ आठ से दस दुकानों को निरिचन करके नमूना करवाई की गई है दुकानदारों को हिदायत दी गई है कि अगर आगे भविश्व किसी प्रकार की अगर ऐसी कोई मिलावट और गंदगी अगर दुकानों पर पाई जाती है तो उस पर फिर एक करवाई की देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे देल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें